Hello friends, PK Classes में आपका स्वागत है। आज मैं बात करूंगा स्टील की। ओके, तो स्टील की बात करने से पहले आपको बता दूं, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, और यदि आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक ज़रूर करें और वीडियो के अंत में बेल आइकॉन का बटन प्रेस करना ना भूलें। ओके, चलिए, तो स्टील क्या होती है? <clears throat> स्टील है जो ये आयरन कार्बन का एलॉय होता है, जिसमें कार्बन की जो मात्रा होती है वो मैक्सिमम टू परसेंट होती है, या हम बोल सकते हैं लेस देन टू परसेंट होती है, और वन परसेंट इसमें मैग्नीज होता है। इसके अलावा छोटी छोटी अमाउंट में आपके क्या होता है, सल्फर होता है, सिलिकॉन होता है, फास्फोरस होता है। ये हमारे किसके अंदर होते हैं? <clears throat> स्टील के अंदर। ओके, तो जो स्टील है, स्टील को हम क्लासिफाइड करते हैं यहाँ कार्बन की composition के आधार पे। वैसे तो स्टील आपकी एलॉय स्टील भी होती है, स्प्रिंग स्टील भी, कई प्रकार की स्टील होती है, लेकिन यहाँ पे हम जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे कार्बन स्टील के बारे में। तो यहाँ पे जो स्टील है वो कार्बन स्टील है। तो कार्बन स्टील में क्या होता है, तीन प्रकार की स्टील होती है। एक लो कार्बन स्टील होती है जिसको हम माइल्ड स्टील के नाम से भी जानते हैं। ओके, मीडियम कार्बन स्टील होती है और हाई कार्बन स्टील है। ये कार्बन स्टील में तीन प्रकार की स्टील होती हैं। तो जो लो कार्बन स्टील में इसमें कार्बन की जो मात्रा होती है वो 0.3% कार्बन होता है, मीन्स सबसे कम। इसके बाद जो आपकी मीडियम कार्बन स्टील होती है, मीडियम कार्बन स्टील में आपका जो अमाउंट है वो 0.3 टू 0.6% कार्बन होता है, और जो हाई कार्बन स्टील होती है उसमें मोर देन 0.6%। ओके, तो ये हमारे तीन प्रकार से स्टील के। इसके बाद जो फर्स्ट टाइप है स्टील का वो है हमारा माइल्ड स्टील। तो माइल्ड स्टील जो होती है it is also known as low carbon steel. Okay, low carbon steel को ही माइल्ड स्टील बोला जाता है। अब माइल्ड स्टील है जो ये आयरन कार्बन का एलॉय होता है और इसमें कार्बन की मात्रा 0.08 से लेके 0.3% तक होती है, and it small amount contain manganese, silicon, phosphorus and sulphur. Okay, तो ये जो माइल्ड स्टील है इसमें कौन कौन से गुण होते हैं? तो माइल्ड स्टील क्या होती है, सॉफ्ट होती है, डक्टाइल होती है एंड स्ट्रांग भी होती है, प्लास्टिक एंड माइलेबल भी होती है। तो मीन्स सॉफ्ट का मतलब है मुलायम, लचीली, डक्टाइल मतलब तन्यता, strong, plastic and malleable. It has good machinability. खासियत क्या है इसकी? मशीनेबिलिटी बहुत अच्छी है और इसकी वेल्डेबिलिटी भी बहुत अच्छी होती है। ओके, अब इससे हम क्या-क्या बनाते हैं? जो माइल्ड स्टील है इसका उपयोग किया जाता है नट्स बनाने में, making of nuts, bolts, nails, sheet, wire, rivet, connecting rod, camshaft and gear valves. ये हमारे किससे बनाए जाते हैं? माइल्ड स्टील, क्योंकि ये डक्टाइल है।
आप जानते हैं नट बोल्ट्स हैं वो डक्टाइल मटेरियल्स के। रिवेट, रिवेट मीन्स होती है कील, जो कील हम दीवार में ठोकते हैं, ये कील क्या है, रिवेट। तो ये किसकी है, डक्टाइल की, क्योंकि यदि ठोकते टाइम सामने पत्थर आ गया तो बेंड हो जाती, लेकिन टूटती नहीं है। ओके, क्योंकि ये किसकी है, डक्टाइल मटेरियल्स की है। नेक्स्ट है मीडियम कार्बन स्टील। तो मीडियम कार्बन स्टील में क्या होता है, इसमें कार्बन की जो मात्रा होती है वो 0.326% carbon and it also contain small quantity of others alloying element like sulphur, silicon, phosphorus, manganese etcetera. Okay, अब इसमें कौन-कौन से गुण होते हैं, तो ये क्या होती है, माइल्ड स्टील की अपेक्षा ज्यादा स्ट्रांग होती है एंड इसकी जो हार्डनेस है ये बेटर होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ है ये भी अच्छी होती है, लेकिन डक्टिलिटी घट जाती है क्योंकि यहाँ पे कार्बन की मात्रा है वो इंक्रीज हो रही है, तो उसकी जो डक्टिलिटी है वो डिक्रीज हो रही है। ओके, तो इसमें डक्टिलिटी जो है वो क्या होगी, कम हो जाएगी। इसको हम आसानी से रोल्ड भी कर सकते हैं, वेल्ड भी कर सकते हैं और फोर्ज्ड। रोल्ड का मतलब होता है कि जब हम कोई दो रोलर के बीच में से पास कराते हैं मेटल इंगोट को, तो ये क्या होता है, डिफार्मा पतला होता चला जाता है। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, रोल्ड कर सकते हैं आसानी से, वेल्ड भी कर सकते हैं और हम हथौड़े से पीट पीट के कोई भी शेप में डिफॉर्म कर सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं फोर्ज्ड। ओके, अब इसका उपयोग कहाँ होता है, तो इसका यूज होता है मेकिंग एक्सल, रोप। रोप मतलब जो आपके तार रस्सी बनाई जाती है, रोप्स बनाए जाते हैं, व्हीकल्स वगैरह को खींचते हैं, ये हमारे किसके हैं, मीडियम कार्बन स्टील के। Spring, spring gear shaft, connecting rod and turbine rotor भी हमारे किसके, मीडियम कार्बन स्टील के होते हैं। ओके, अब इसके बाद है लास्ट हाई कार्बन स्टील। तो जो हाई कार्बन स्टील होती है, it is mainly contain iron and carbon, जिसमें कार्बन की मात्रा 0.6 से लेके 1.6 तक होती है and small amount of silicon, manganese, chromium, nickel, phosphorus, sulphur, इसके अमाउंट भी छोटे-छोटे इसके अंदर ऐड रहते हैं। ओके, अब इसमें क्या होता है, क्या परिवर्तन आता है इसकी composition बढ़ने से, तो इसके गुणों पे क्या प्रभाव पड़ेगा ये हम देखें तो it has, it has less ductility and strength. इसकी जो डक्टिलिटी है वो मीडियम से भी कम होती है और strength, it is tough and hard, लेकिन एक कठोर भी हो जाती है और टफ भी है, हार्ड भी है and it can withstand vibration and impact load. तो जो हाई कार्बन स्टील है ये वाइब्रेशन को भी और इम्पैक्ट लोड को क्या कर सकती है, सहन कर सकती है। इट हैज लेस मशीनेबिलिटी, इसकी जो मशीनेबिलिटी है वो क्या है, कम है। ओके, अब इसका उपयोग कहाँ होता है, तो जो हमारे हाई कार्बन स्टील है it is used for making wood working tools, drill bits, drill machine की जो बिट होती है वो हम बनाते हैं इससे। वुड वर्किंग टूल में आपका जैसे आरी हो गई, वुडन जैक प्लेन हो गए जिसको रिप्सा बोलते हैं वो हो गए, या वुड पे काटने के लिए हम एक्स कुल्हाड़ी की बात करते हैं ये हो गए। तो जितने भी वुड वर्किंग टूल्स हैं वो हाई कार्बन स्टील के होते हैं और ड्रिल बिट भी होती है, रेजर ब्लेड और जो चीजल्स होती हैं, कोल्ड चीजल्स, टेप, पंच, ये सारे किसके बनाए जाते हैं? हाई कार्बन स्टील के, क्योंकि ये क्या है, हार्ड भी है और टफ भी है। Okay, thank you.